नमस्कार, DDNews के इस विशेष Samachar प्रसारण में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आंचल गुलाटी गुम्बर और मेरे साथ है मेरी सहयोगी दीपाली। आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों की तरफ। गृह मंत्री अमित शाह झारखंड चुनाव के लिए जारी करेंगे भाजपा का संकल्प पत्र। तीन रैलियां कर विरोधियों को देंगे चुनौती। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर का आज से ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर का दौरा, द्विपक्षीय संबंधों पर करेंगे चर्चा। भारत ने गृह मंत्री अमित शाह पर कनाडा के आरोपों को किया खारिज। उच्चायोग के अधिकारी को तलब कर कहा, गैर जिम्मेदाराना हरकतों से संबंध होंगे खराब। डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस ने उत्तरी कैरोलिना में किया अंतिम दौर का प्रचार। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के लिए महज दो दिन बाकी। और खेल की खबरों में रोमांचक दौर में पहुंचा मुंबई टेस्ट। तीसरे दिन न्यूजीलैंड आज दूसरी पारी में नौ विकेट पर एक सौ इकहत्तर रन से आगे खेलना करेगा शुरू। टर्निंग पिच पर अब तक न्यूजीलैंड को एक सौ तिरालीस रन की बढ़त। तो आइए अब जानते हैं इन सभी खबरों को विस्तार के साथ। झारखंड का सियासी रण जीतने के लिए सत्ताधारी हो या फिर विपक्षी पार्टी, सभी ने अपनी ताकत झोंक दी। ऐसे में राज्य में नेताओं की चुनावी रैलियों का सिलसिला तेज हो चुका है। इसी कड़ी में गृह मंत्री अमित शाह आज झारखंड चुनाव के लिए भाजपा का संकल्प पत्र जारी करेंगे और इस मौके पर झारखंड प्रभारी शिवराज सिंह चौहान, सह प्रभारी हिमंत बिस्वा सरमा और प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी मौजूद रहेंगे। दरअसल BJP झारखंड विधानसभा चुनावों के लिए पहले ही पंच प्रण जारी किए जा चुके हैं, जिसमें पांच वायदे किए गए हैं। माना यह भी जा रहा है कि संकल्प पत्र में भी इसी पंच प्रण के इर्द गिर्द वायदे घूमते हुए दिखाई देंगे। इसके बाद अमित शाह आज तीन चुनावी जनसभाएं करने वाले हैं। अमित शाह सिमरिया, बरकट्ठा और घाटशिला में जनसभा करेंगे। इन तीनों ही जगहों पर वो जनता से भाजपा प्रत्याशी के लिए वोट की अपील करेंगे। इंडी गठबंधन ने कल झारखंड के मुख्य निर्वाचन अधिकारी को पत्र लिखकर असम के मुख्यमंत्री और भाजपा नेता हिमंत बिस्वा सरमा के खिलाफ शिकायत की। इंडी गठबंधन ने सरमा पर राज्य में भड़काऊ और विभाजनकारी भाषण देने का आरोप लगाया। पत्र में इंडी गठबंधन के नेताओं ने कहा कि सरमा ने एक नवंबर को झारखंड के सारठ में दिए गए अपने भाषण में अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया है।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन वापस लेने की कल अंतिम तिथि है। महाराष्ट्र में दोनों प्रमुख गठबंधन महायुति और महाविकास अघाड़ी बागी उम्मीदवारों से जूझ रहे हैं। ऐसे में दोनों गठबंधनों के सामने बागियों को मनाने की चुनौती है। महायुति के छत्तीस और एमवीए के चौदह बागी उम्मीदवार मैदान में हैं। दोनों ही गठबंधनों की तरफ से अपने अपने रूठे नेताओं को मनाने की कवायद जारी है और ऐसे में जो गठबंधन और दल अपने बागियों के नामांकन वापस करवाने में सफल होते हैं, उनकी जीत की उम्मीद ज्यादा होगी। वायनाड लोकसभा उपचुनाव के लिए कांग्रेस नेता राहुल गांधी आज कांग्रेस उम्मीदवार प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। राहुल और प्रियंका गांधी सुबह पौने बारह बजे वायनाड के मंतावडी स्थित गांधी पार्क में संयुक्त रूप से जनसभा को संबोधित करेंगे। वायनाड के पूर्व सांसद राहुल गांधी इसके बाद मलप्पुरम जिले के एरिकोड में एक जनसभा को संबोधित करेंगे, जबकि प्रियंका गांधी वायनाड में तीन अन्य नुक्कड़ सभाओं को संबोधित करेंगी, जहां तेरह नवंबर को लोकसभा उपचुनाव के लिए मतदान होना है। कनाडा के मंत्री की ओर से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ लगाए गए आरोपों को लेकर भारत ने कड़ी आपत्ति और नाराजगी जताई है। भारत ने कैनेडियाई उच्चायोग के प्रतिनिधि को तलब किया। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि गृह मंत्री पर कैनेडियन मंत्री मॉरिसन की टिप्पणियां जो हैं वो बेबुनियाद हैं। उन्होंने कड़ा संदेश देते हुए कहा कि इस तरह की गैर जिम्मेदाराना हरकतों के द्विपक्षीय संबंधों पर गंभीर परिणाम होंगे। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आज से ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर की छह दिन की यात्रा पर रहेंगे। इस दौरान विदेश मंत्री ब्रिस्बेन जाएंगे और ऑस्ट्रेलिया में भारत के चौथे वाणिज्यिक दूतावास का उद्घाटन करेंगे। साथ ही कैनबरा में ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री पेन्नी वोंग के साथ विदेश मंत्री स्तरीय रूपरेखा संवाद की पंद्रहवीं बैठक की सह अध्यक्षता की जाएगी। विदेश मंत्री ऑस्ट्रेलिया के संसद भवन में दूसरे रायसीना डाउन अंडर के उद्घाटन सत्र को भी संबोधित करने वाले हैं। यात्रा के दूसरे चरण में डॉक्टर जयशंकर 8 नवंबर को सिंगापुर जाएंगे। यहाँ वो ASEAN Bharat think tank network के आठवें गोलमेज सम्मेलन को संबोधित करेंगे। ये सिंगापुर की अगुवाई से मिलकर दोनों देशों के बीच घनिष्ठ साझेदारी की समीक्षा करेंगे और द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ाने के लिए नए रास्ते तलाशेंगे।
बांग्लादेश में अशांति के बाद से पूर्वोत्तर राज्यों, खासकर त्रिपुरा और असम में घुसपैठ जारी है। कल बीएसएफ ने एक दलाल समेत पड़ोसी देश के पाँच और नागरिकों को गिरफ्तार किया। बीएसएफ के एक प्रवक्ता ने बताया कि विशेष सूचना पर सिपाहीजाला जिले के अंतर्गत बीओपी कमला सागर के सीमा सुरक्षा बलों ने चार बांग्लादेशी नागरिकों को उस समय गिरफ्तार किया जब वो सीमा पर लगे बाड़ को पार कर भारतीय क्षेत्र में घुसने की कोशिश कर रहे थे। एक अन्य अभियान में उनाकोटी जिले के अंतर्गत बीओपी समुरपारा के बीएसएफ जवानों ने घुसपैठ करने का प्रयास कर रहे बांग्लादेशी नागरिक को गिरफ्तार किया। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के लिए केवल दो दिन बचे हैं। डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस अंतिम दौर के प्रचार के लिए उत्तरी कैरोलिना पहुंचे। देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनने की दावेदारी पेश कर रही डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने उत्तरी कैरोलिना में कहा कि वो ट्रंप की तरह नहीं है जो असहमत होने पर लोगों को अपना दुश्मन मानते हैं। साथ ही रैली में कमला हैरिस ने कहा कि ट्रंप पूरे देश में गर्भपात पर प्रतिबंध लगा देंगे और जन्म नियंत्रण तक पहुंच को सीमित करेंगे। वहीं ट्रंप उत्तरी कैरोलिना के गैस्टोनिया की रैली में आव्रजन और सीमा सुरक्षा के अपने मुद्दे पर अड़े रहे और चेतावनी दी कि अगर वो निर्वाचित हुए तो लाखों अप्रवासियों को निर्वासित करेंगे। उत्तरी कैरोलिना में प्रारंभिक मतदान का कल अंतिम दिन था, जहां अड़तीस लाख से अधिक वोट डाले जा चुके हैं। उत्तरी कैरोलिना का पश्चिमी क्षेत्र अभी भी तूफान हेलेन की विभीषिका से उभर रहा है। और अब बात क्रिकेट को लेकर, भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा मुंबई टेस्ट रोमांचक दौर में पहुंचा। आज तीसरे दिन न्यूजीलैंड अपनी दूसरी पारी में नौ विकेट पर एक सौ इकहत्तर रन के स्कोर से आगे खेलना शुरू करेगा। न्यूजीलैंड को अब तक टर्निंग पिच की एक सौ तैंतालीस रन की बढ़त मिली। भारत को जहां एक विकेट की दरकार है, वहीं न्यूजीलैंड भारत को देने वाले लक्ष्य को ज्यादा से ज्यादा करना चाहेगा। न्यूजीलैंड तीन टेस्ट मैच की सीरीज में दो शून्य की अजय बढ़त से आगे है। भारत की कोशिश अंतिम टेस्ट को जीतने की होगी। और फिलहाल इस विशेष समाचार प्रसारण में इतना ही। मुझे और दीपाली को दीजिए इजाजत। नमस्कार।